नमस्कार, DRV NEWS में आप सभी का स्वागत है। मैं मनीषा जोशी। आइए देखेंगे आज की खास खबर क्या है। मुंबई पुलिस के ड्रग्स डिस्पोजल की जानकारी गुप्त। आरटीआई कार्यकर्ता अनिल गलगली ने मुंबई पुलिस से पिछले तीन वर्षों की ड्रग्स के मामले की जब्ती और निपटान की जानकारी मांगी थी। मुंबई पुलिस के एंटी narcotics सेल ने आरटीआई कार्यकर्ता अनिल गलगली को साल 2019, 2020, 2021 की कार्रवाई की जानकारी दी है। लेकिन बता दें कि आरटीआई कार्यकर्ता अनिल गलगली के मुताबिक साल 2019 और 20 की जानकारी अब तक नहीं आई है। वर्ष 2019 में 25.28 करोड़ रुपए मूल्य का तीन सौ पचानवे किलो 35 ग्राम माल और साथ ही तेरह सौ तिरालीस स्ट्रिप्स, सात हजार पाँच सौ सतहत्तर बोतल, पंद्रह सौ इक्यावन डॉट जब्त किया गया, लेकिन इन ड्रग्स के निस्तारण के बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई। वर्ष 2020 में 22.23 करोड़ रुपए मूल्य के 427 किलो 277 ग्राम माल के साथ ही 14 मिलीग्राम पाँच हजार एक सौ इक्यानवे बोतल, छाछठ हजार टैब जब्त किए गए। इन ड्रग्स का डिस्पोजल किया है या नहीं, इसकी सूचना नहीं दी गई। 25 अक्टूबर 2021 तक सबसे अधिक तिरासी दशमलव अठारह करोड़ रुपए का माल जब्त किया गया, जिसमें पच्चीस सौ बानवे किलो तिरानवे ग्राम माल के साथ ही पंद्रह हजार आठ सौ तीस बोतलें, एक सौ नवासी एल एस डी शामिल है। डिस्पोजल आइटम में 248 किलो 344 ग्राम भांग, 10 किलो एम डी और 348 कोडिन कॉस्फेट मिश्रित कफ सिरप की बोतलें शामिल हैं। साल 2021 में 248 किलो ड्रग्स के माल का निस्तारण बताया गया है। आज भी ऐसी शंका और अफवाहें हैं कि पुलिस अधिकारी एक दूसरे को जब्त माल बेचते हैं और मोह के शिकार होते हैं। इसके लिए जरूरी है कि हर कार्रवाई के बाद जब्त किए गए सामान का ब्यूरो सार्वजनिक किया जाए ताकि आम मुंबई वासी भी नशे के खिलाफ जारी जंग में अपना योगदान दे सके। अनिल गलगली ने इस आशय का पत्र मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, पुलिस महानिदेशक।
मुंबई पुलिस से हमने जानकारी मांगी थी कि जो ड्रग्स आप बरामद करते हो आखिर उसको डिस्पोज कैसे करते हो। तो मुंबई पुलिस ने हमें मा-, पिछले तीन साल के आंकड़े दिए। तीन साल में 3414 किलो ड्रग्स उन्होंने बरामद किया, जिसकी कीमत करीब 131 करोड़ रुपए थी। लेकिन जब ये माल जो पकड़ा गया है, जो बरामद किया गया है, उसके डिस्पोज को लेकर मुंबई पुलिस के पास कोई जवाब नहीं था। 2019 और 20 में उन्होंने जो माल डिस्पोज किया उसकी जानकारी नहीं दी।
2021 में जहां पर 2513 किलो ड्रग्स बरामद किया गया था, उसमें से सिर्फ 248 किलो ड्रग्स में से गांजा, कोकीन और जो सिरप की जो बॉटल्स आती है उसे उन्होंने डिस्पोज करने का दावा किया है। मेरा मानना है कि जब भी इस तरह की बातें सामने आती है तो सामान्य लोगों के मन में प्रश्न उठता है कि आखिर ड्रग्स का क्या होता है, इसका डिस्पोजल कैसे करते हैं। हमेशा आरोप ये भी लगते हैं, चर्चा ये भी रहती है कि मुंबई पुलिस के कुछ लोग इसी ड्रग्स को दूसरे ड्रग्स वाले को बेचते हैं। ऐसे में मुंबई पुलिस की छवि भी कहीं ना कहीं तो खराब हो रही है। तो हमने इस मामले को लेकर माननीय मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, पुलिस के जो डीजी और जो पुलिस के कमिश्नर को चिट्ठी लिखकर मांग की है कि जब भी इस तरह की कार्रवाई होती है, कार्रवाई में बरामद होने वाला माल, डिस्पोज होने वाला माल, उसकी जानकारी अगर आप वेबसाइट पर अपलोड करते हैं तो सामान्य जो मुंबईकर है, जो इस ड्रग्स विरोधी अभियान में आपका एक हिस्सा बन सकता है।
DRV NEWS में बस अभी के लिए इतना ही। चलते चलते हमारे DRV NEWS चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। फिलहाल के लिए मुझे और मेरी डीआरवी की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।
सपनों के शहर मुंबई में मनराज ग्रुप पेश करता है मनराज व्यू, जो शहर के बीचों बीच एक घर खरीदने का मौका दे रहा है। आपके बजट के अनुकूल शानदार वन बी एच के और 10 मंजिला टॉवर और कीमत सिर्फ 75 लाख रुपए। और यह सब उपलब्ध है Kurla Andheri road, Sakinaka metro station और अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट के नजदीक। मनराज व्यू में घर होना यानी आराम और सुविधा का पूरा आनंद। जल्दी करें, अनुकूल बजट में ऑफर केवल सीमित अवधि के लिए। पीएम आवास योजना और लोन सुविधा भी उपलब्ध, शर्तें लागू।